नमस्कार साथियों, राजस्थान बोर्ड एग्जाम 2023 कक्षा दसवीं के लिए आज हम क्वेश्चन पेपर लेकर आ चुके हैं और ये क्वेश्चन पेपर है आपका साइंस विज्ञान का रहने वाला है। तो वीडियो बहुत ही इंपॉर्टेंट होने वाला है, वीडियो पूरा जरूर देखिएगा। एक एक क्वेश्चन आपको बहुत ही बारीकी से समझाऊंगा, बहुत ही गहराई से समझाऊंगा ताकि आपको याद हो जाए और वीडियो पूरा जरूर देखिएगा। एक बार आपको मक्खन की तरह याद हो जाएगा, वास्तव में आप कहोगे मक्खन की तरह मुझे याद हो जाएगा, बार बार पढ़ने की जरूरत भी नहीं पड़ेगी आपको। सबसे पहले चलते हैं, पहला क्वेश्चन प्रश्न संख्या एक है, बहुविकल्पीय प्रश्न है और लार में उपस्थित एंजाइम है। लार में ना उपस्थित एंजाइम है, जैसे आपका एंजाइम होता है लाइपेज है, टाइलिन है, पेप्सिन है, रेनिन, ये सभी है ना एंजाइम है, लेकिन हमें बताना है लार में, जो लार में उपस्थित है ना एंजाइम, ठीक है। जैसे आपका लाइपेज है, ये लाइपेज है ना, ये कहाँ पर पाया जाता है, तो ये आपका अग्नाशय में पाया जाता है, ठीक है। और हमें क्या पूछा है, हमें पूछा है लार में उपस्थित एंजाइम, ठीक है, तो ये तो अग्नाशय में ये होगा ही नहीं। उसके बाद है टाइलिन की बात करें तो ये टाइलिन है ना, ये आपका लार में उपस्थित एंजाइम है। कौन सा उपस्थित है, किसमें उपस्थित है, लार में उपस्थित एंजाइम है, तो इसलिए हमारा ब ऑप्शन है वो करेक्ट आंसर हो जाएगा, ठीक है। और उसके बाद बात करें, ये आपका अगला है ना पेप्सिन, ये पेप्सिन ये कहाँ पर पाया जाता है, तो पेट और पेट में पाया जाता है, ये कहाँ पर, पेट और अग्नाशय में, ठीक है, ये बात आपको याद रखनी। उसके बाद बात करें रेनिन की, ये रेनिन है ना शिशुओं के लिए होता है, मतलब जो छोटे बच्चे होते हैं ना, जन्म से लेकर तीन साल तक बच्चे होते हैं ना उनके लिए होता है, ठीक है। तो ये क्या होता है, एक प्रकार का रेनिन एक प्रकार का क्या है, एंजाइम है, ठीक है। और जो अमाशय में उपस्थित एक ग्रंथि से स्रावित होता है, कहाँ पर होता है ये, अमाशय में स्रावित होता है, ठीक है। जिस प्रकार टाइलिन है ना लार में स्रावित होता है ना, इसी प्रकार है ना ये रेनिन है ना, ये अमाशय में स्रावित है वो होता है। याद रह जाएगा इतना सा आपको याद रखना है, ठीक है। उसके बाद बात करें अमाशय में उपस्थित एक ग्रंथि से स्रावित होता है। दूध के पाचन के लिए शरीर में रेनिन नामक एंजाइम की क्या होती है, ज़रूरत है वो होती है। ये एंजाइम अमाशय में मौजूद एक ग्रंथि से निकलता है। यह एक बच्चे के जन्म से लेकर तीन साल तक है स्रावित होता है। कब तक, जन्म, कोई भी बच्चा छोटा बच्चा हो वो कहाँ कब तक, जन्म से लेकर है ना तीन साल तक होता है ना, तब तक ये क्या होता है, एंजाइम है ना स्रावित है वो होता है। कहाँ, जैसे कि मैंने बता दिया शिशु के जठर रस में, ठीक है। ये हो गया आपका अमाशय में उपस्थित होता है, ठीक है। अब चलते हैं और ये इसका आंसर तो आपको मैंने बता दिया कि टाइलिन होगा, क्या होगा, टाइलिन। निम्नलिखित में से अगला क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से कौन सा पादप हार्मोन है, उसका नाम बताना है जो क्या है, पादप हार्मोन। ये सभी हार्मोन है लेकिन हमें पादप हार्मोन का नाम बताना है, ठीक है। सबसे पहला ऑप्शन है इंसुलिन। इंसुलिन मतलब ये एक प्रकार का हार्मोन है जिसका निर्माण कहाँ होता है, अग्नाशय में होता है। कहाँ पर होता है, इसका निर्माण होता है आपका अग्नाशय में, ठीक है। ये आपको याद रखना, क्वेश्चन पूछा जा सकता है कि अग्नाशय में स्रावित हार्मोन है, कौन सा हार्मोन है, तो इंसुलिन हो जाएगा, है ना। तो अब है वह ऑप्शन है आपका थायरोक्सिन। थायरोक्सिन है ना, ये थायराइड ग्रंथि से स्रावित होता है। कौन सी ग्रंथि से, याद रखना आपको, नोट कर लेना, याद नहीं रहता तो थायराइड ग्रंथि से स्रावित होता है। कौन सा हार्मोन, थायरोक्सिन, ठीक है। उसके बाद है एस्ट्रोजन। ये तो आप सभी को पता ही है कि एस्ट्रोजन है वो क्या होता है, ठीक है। तो एस्ट्रोजन एक प्रकार का क्या होता है, सेक्स हार्मोन होता है जो महिलाओं के यौन और प्रजनन स्वास्थ्य को बने रखने के लिए आवश्यक है वो है, ठीक है। तो ये महिलाओं में होता है, ठीक है। और बात करिए एक थायरोसिन की, ठीक है, तो ये क्या करता है, ये दवा शरीर के चयापचय को नियंत्रित करने में महत्वपूर्ण भूमिका निभाती है। और हृदय, एक तो आपका हो गया हृदय और पाचन तंत्र के कार्य को क्या करती है, नियंत्रित है वो करती है, मतलब ये, ये कार्य करती है ना। और उसके बाद है साइक साइटोकाइनिन, ठीक है, इसका क्या काम है, इसके बारे में भी हम हमें जानना है, बहुत ही ज़रूरी है। तो ये क्या है, एक प्रकार का पादप हार्मोन है, ठीक है। और हमें क्वेश्चन भी क्या पूछते हैं कि निम्नलिखित में से कौन सा पादप हार्मोन है, तो ये आपका पादप हार्मोन है कौन सा, साइटोकिनिन, ठीक है। और ये पत्तियों की वृद्धि को क्या करते हैं, रोकते हैं, ठीक है। किसकी वृद्धि को रोकते हैं, ये पत्तियों की वृद्धि को रोकते हैं। और किसमें एक तना होता है, ठीक है, तना पेड़ में होता है ना तना, तो उसकी लंबाई में क्या करते हैं, ये वृद्धि करते हैं और पत्तियों की जो कि पत्तियों की वृद्धि को रोकते हैं तथा तने की लंबाई में वृद्धि करते हैं। ये आपको याद रखना। अब अगला चलते हैं क्वेश्चन की तरफ, और इसमें आपका आंसर है ना वो दो ऑप्शन हो जाएगा। क्या हो जाएगा, दो ऑप्शन। ओके, हो गया ये क्वेश्चन। अब नेक्स्ट है, प्राकृतिक वर्ण का सिद्धांत प्रतिपादित किया। प्राकृतिक वर्ण का सिद्धांत है वो किसने प्रतिपादित किया, उस वैज्ञानिक का नाम बताना है। तो पहली बात तो प्राकृतिक वर्ण का सिद्धांत है क्या, इसके बारे में थोड़ा जानना जरूरी है। तो सबसे पहले लिख देंगे कि जिस प्रक्रिया द्वारा किसी जनसंख्या में कोई जैविक गुण या तो क्या वो कम हो या फिर क्या वो अधिक हो, उसे क्या कहते हैं, प्राकृतिक गुणन का सिद्धांत कहते हैं। इसको क्या क्या नाम जाना जाता है, एक तो आपका प्राकृतिक गुणन का सिद्धांत हो गया, एक आपका हो गया प्राकृतिक चयन भी कह सकते हो। यदि आपको ये भी पूछा है कि प्राकृतिक चयन सिद्धांत किसने प्रतिपादित किया तो, तो भी एक ही आंसर होगा। और क्या पूछा जा सकता है, नेचुरल सिलेक्शन, ठीक है। और बात करें इसमें ऑप्शन है Charles Darwin, Lamarck, Mendel, Watson, ठीक है। तो ये इन्होंने किसने प्रतिपादित किया, तो बिल्कुल आपका चार्ल्स डार्विन है वो करेक्ट हो जाएगा। और कब प्रतिपादित किया, तो याद रखने के लिए मैं आपको बता दूं अठारह सौ उनसाठ की बात है, तब है ये प्रतिपादित किया। तो आपका अ ऑप्शन है वो राइट आंसर हो जाएगा, ठीक है। और बात करें ये स ऑप्शन आपको पता है मेंडल, ठीक है। मेंडल के बारे में आप क्या जानते हो, तो मेंडल के आनुवंशिकता का सिद्धांत दिया, मेंडल ने दिया ना, आपको पता है आनुवंशिकता का सिद्धांत, वो मटर वाला, ठीक है। और ये सिद्धांत किस पर आधारित है, लैंगिक जनन पर आधारित है मेंडल का। ये भी पूछा जा सकता है कि आपको कि मेंडल के अनुवंश, सॉरी आपको पूछा जा सकता है कि आनुवंशिकता का सिद्धांत किसने दिया, तो मेंडल ने दिया, है ना। ये हो गया आपका। अब है अगला क्वेश्चन, निम्न अभिक्रिया, ठीक है, ये अभिक्रिया दी हुई है F E two O three plus three C O plus two F E plus three C O two में अपचयित पदार्थ है, कौन सा है वो अपचयित पदार्थ है वो बताना, सी ओ। अब दोस्तों ये सी ओ या फिर एफ ई है सिर्फ, या फिर सी ओ टू है, या फिर F P two O three है, ठीक है। तो बिल्कुल आपका दो ऑप्शन है वो करेक्ट आंसर हो जाएगा, क्या हो जाएगा F P two O three, ठीक है। और अगला क्वेश्चन है आपका इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, ये क्वेश्चन है ना हर स्टूडेंट को याद होना चाहिए, क्योंकि ऐसे क्वेश्चन है एकदम सरल क्वेश्चन, हंड्रेड परसेंट पूछा जाएगा आपको ऐसा क्वेश्चन, ठीक है। तो रक्त का पीएच मान है जीरो, दो, चार या फिर सात पॉइंट चार, ठीक है। तो रक्त का पीएच मान आमतौर पर थोड़ा क्या होता है, क्षारकीय होता है। आपको खाली स्थान में पूछा जाता है, मतलब ये सात पॉइंट चार की जगह है ना, मतलब संख्या पूछ संख्या की जगह आपको क्षारकीय, अम्लीय ऐसा भी दिया जा सकता है। तो आप क्या लगाओगे, क्षारकीय लगाओगे, ठीक है। और ये क्या होता है, ये सात पॉइंट चार होता है, ठीक है, जो कि क्या होता है, सात पॉइंट चार होता है। हो गया आपका क्वेश्चन। वापस बता देते हैं कि रक्त का पीएच मान आमतौर पर थोड़ा क्षारकीय होता है, जो कि सात पॉइंट चार होता है। हो गया ये क्वेश्चन। अब है अगला क्वेश्चन है, विद्युत बल्ब का तंतु किस धातु का बना होता है? विद्युत बल्ब का तंतु होता है ना, वो किस धातु का बना होता है? लोहे का, टंगस्टन का, या फिर तांबे का, या फिर सोने का, ठीक है। तो कौन सा है वो करेक्ट आंसर हो जाएगा? बिल्कुल आपका टंगस्टन हो जाएगा। क्या हो जाएगा? टंगस्टन। ये इस इस धातु का बना होता है, टंगस्टन धातु का। तो टंगस्टन धातु का उपयोग है ना विद्युत बल्बों के फिलामेंट बनाने के लिए किया जाता है। ये एक बहुत ही उच्च गलनांक वाली धातु है। क्या है? उच्च गलनांक वाली। और ये बात करें तो ये मिश्र धातु है, ठीक है, मतलब दो या तीन धातुओं से मिलकर बनी हुई है, ठीक है। तो ये आपकी मिश्र धातु है, कौन सी? टंगस्टन, ठीक है। ये हो गया आपका। नेक्स्ट है आपका, अब प्रकाश का वेग सर्वाधिक होता है। तो प्रकाश का वेग सर्वाधिक होता है कांच में, पानी में, हवा में, या फिर निर्वात में। निर्वात की बात करें तो निर्वात मतलब कोई भी प्रकार का माध्यम नहीं है। जैसे हवा तो एक माध्यम है, पानी भी माध्यम है, कांच भी माध्यम है, लेकिन निर्वात है ना, ये कोई भी माध्यम है वो नहीं है, ठीक है। और माध्यम नहीं है तो प्रकाश का वेग सर्वाधिक इसमें ही प्रसारित है वो होगा, जल्दी मतलब इसमें ही होगा, ठीक है। तो आपका निर्वात है वो करेक्ट आंसर हो जाएगा, ठीक है। और क्वेश्चन आपको यही जरूरी नहीं है कि आपको सर्वाधिक पूछे, सबसे कम भी पूछा जा सकता है कि सबसे प्रकाश का वेग सबसे कम है वो होता है। तो कम कम किस में होता है? कांच में, पानी में, हवा में, या फिर निर्वात में। तो सबसे पहले मैं आपको शुरू से बता रहा हूँ कि सबसे पहले ज़्यादा तो होता है निर्वात में। कहाँ होता है? निर्वात में, ठीक है। उसके बाद है किस में होता है? उसके बाद भी आपको याद रखना जल, ठीक है। उसके बाद आपका वायु, ठीक है। उसके बाद आपका आ जाता है कांच, ठीक है। तो सबसे कम किस में होता है? कांच में होता है, ठीक है। तो आपका ओ ऑप्शन है वो, है ना। लेकिन हमें पूछा है कि प्रकाश का वेग सर्वाधिक होता है तो सर्वाधिक होगा आपका निर्वात में। तो दो ऑप्शन है वो करेक्ट आंसर हो जाएगा। जिसने भी दो बताए ना उन सभी का आंसर राइट हो जाएगा, ठीक है। आ, समझ में आ रहा होगा मुझे लगता है, जहाँ तक हो सके बहुत ही अच्छे तरीके से समझा रहा हूँ। और जिसने भी चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया ना वो एक बार चैनल को सब्सक्राइब जरूर कीजिएगा और वीडियो को एक बार कर दीजिएगा लाइक। और PDF की बात करें तो PDF है आपको हमारे टेलीग्राम ग्रुप में मिल जाएगी और टेलीग्राम ग्रुप का लिंक है वो डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा, वहाँ पर आपको PDF मिल जाएगी, ठीक है। या फिर आप सीधा जाकर सर्च कर लेना mysuccesscentre, क्या कर लेना, mysuccesscentre, ये हमारा दूसरा चैनल है YouTube channel mysuccesscentre, ठीक है। तो अब हम अगला क्वेश्चन देखते हैं, मानव नेत्र जिस भाग पर किसी वस्तु का प्रतिबिंब बनाते हैं वह है, ठीक है, उसे क्या कहते हैं? मतलब कॉर्निया कहते हैं, या फिर परितारिका कहते हैं, या फिर पुतली, या फिर दृष्टि पटल, ठीक है। तो आपका बिल्कुल है ना दृष्टि पटल कहते हैं, जहाँ पर क्या होता है मानव नेत्र है ना इस भाग पर क्या कहते हैं किसी वस्तु का प्रतिबिंब बनाते हैं ना। हो गया। अब अगला क्वेश्चन है, ओम इंटू मीटर निम्नलिखित में से किस राशि का मात्रक है? तो ये तो आपको याद रखना पड़ेगा कि कौन किस राशि का मात्रक है, है ना। तो प्रतिरोध का, प्रतिरोधकता, धारा या फिर विभवांतर। तो बिल्कुल आपका प्रतिरोधकता है वो करेक्ट आंसर हो जाएगा, प्रतिरोधकता मतलब वो ऑप्शन है वो राइट आंसर हो जाएगा, ठीक है। अब चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन, सौर सेल बनाने में प्रयुक्त होता है, ठीक है। सौर cell carbon, silicon, sodium, cobalt, ठीक है। तो बिल्कुल आपका सिलिकॉन, ठीक है। और सिलिकॉन की बात करें तो ये पृथ्वी पर ऑक्सीजन के बाद सबसे अधिक पाया जाने वाला तत्व है। अब हम बात कर लेते हैं इसके बारे में, मतलब सिंबल, सिंबल मतलब ये इसका सिलिकॉन का प्रतीक है वो क्या होता है, परमाणु क्रमांक क्या होता है, ये भी पूछा जा सकता है आपको, तो याद रखना। इसका प्रतीक मतलब सिंबल, सिंबल तो होता है एस आई, ठीक है। और बात करें परमाणु क्रमांक की तो परमाणु क्रमांक इसका होता है चौदह, ठीक है, ये भी आपको पूछा जा सकता है, ठीक है। अब है चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन, इसका आंसर क्या हो जाएगा आपका, सिलिकॉन हो जाएगा, है ना। अब है नेक्स्ट क्वेश्चन आपका अगला है, निम्न में से कौन सी एक सही आहार श्रृंखला है, मतलब सही आहार श्रृंखला है वो कौन सी है, कौन किसको खाता है, ठीक है। सही नहीं होगा तो उसको हम गलत कर देंगे, ठीक है। तो घास, घास को मेंढक थोड़ी खाता है, और है ना, नहीं खाता ना, और मेंढक को बाज नहीं खाता है ना, तो बाज नहीं खाता आपको, और बाज को सर्प नहीं खाता, बाज सर्प को खाता है, लेकिन सर्प है ना वो बाज को नहीं खाता, तो आपका ओ ऑप्शन तो होगा ही नहीं, है ना। अब है टिड्डा है ना, ये घास को खाता है, हाँ भाई खाता है वास्तव में। और मेंढक है ना, ये भी क्या करता है, टिड्डा को खाता है, और सर्प क्या करता है, मेंढक को खाता है, ठीक है। मतलब ये एक चक्कर है, श्रृंखला है, मतलब लाइन टू लाइन, ठीक है, छोटो मोटो मोटो जीनूर, है ना, हो गया। तो आपका कौन सा राइट आंसर हो जाएगा, वो ऑप्शन है वो राइट आंसर हो जाएगा। ये आहार श्रृंखला है, घास को टिड्डा खाता है, ठीक है, और मेंढक है ना किसको खाता है, टिड्डा को खाता है, और सर्प किसको खाता है, मेंढक को खाता है। तो ये आपकी आहार श्रृंखला हो गई। उसके बाद ये आपका हो गई नहीं, पहले हमें ब ऑप्शन हो गया। नेक्स्ट आपका अगला, मानव की आंत में कौन सा जीवाणु होता है जो गंगा जल को दूषित करता है? तो मानव की आंत में एक जीवाणु होता है, उस जीवाणु को हमें क्या बताना है, नाम बताना है, ठीक है। तो वो क्या करता है, गंगा जल को दूषित करता है, मतलब प्रदूषित करता है। तो ऑप्शन है राइजोबियम, कॉलीफॉर्म, फीताकृमि या फिर प्लाज्मोडियम, ठीक है। तो इसमें से आपका कौन सा हो जाएगा, कॉलीफॉर्म हो जाएगा। क्या हो जाएगा, कॉलीफॉर्म। ये करता है ना आपका गंगा जल को क्या करता है, दूषित करता है। ये मानव की आंत में पाया जाता है ये जीवाणु, है ना। अगला क्वेश्चन है आपका, रिक्त स्थानों की पूर्ति करो। तो रिक्त स्थानों की पूर्ति हमें करनी है। पहला देख सकते हो कि यदि हाइड्रोकार्बनों में त्रिआबंध उपस्थित होता है तो ऐसे हाइड्रोकार्बनों को कहते हैं, तो ये आपको याद रखना पड़ेगा। क्या होगा आपका, एल्काइन हो जाएगा। क्या हो जाएगा, एल्काइन। क्या कहते हैं इनको, एल्काइन। इसमें खाली स्थान में आप एल्काइन भर दोगे, ठीक है। अब अगला क्वेश्चन है, मेंडलीफ की आवर्त सारणी में क्षितिज पंक्तियों को कहा गया है। तो क्षितिज पंक्तियों को क्या कहा गया है वो बताना है। ये सभी स्टूडेंट को आना चाहिए क्योंकि बहुत ही सिंपल क्वेश्चन है। क्षितिज पंक्तियों का मतलब ये इस तरह की पंक्तियाँ होती है ना आवर्त सारणी में, ठीक है, क्षितिज पंक्तियाँ, उनको क्षितिज पंक्ति कहते हैं, ठीक है। तो उनको है ना क्या कहते हैं, उनको कहते हैं आवर्त।
क्या कहते हैं? आवर्त। और जो ऊर्ध्वाधर पंक्ति होती है ना, ये इस तरह ऊर्ध्वाधर पंक्ति है ना, तो ये है ना, इनको उनको क्या कहते हैं? ऊर्ध्वाधर स्तंभों को क्या कहते हैं? तो ऊर्ध्वाधर स्तंभों को कहते हैं वर्ग। यदि यहाँ पर आपको क्षितिज क्षितिज की जगह ना ऊर्ध्वाधर मिलता ना तो आप वर्ग करते हैं, लेकिन यहाँ पर क्षितिज है तो आप हम क्या करेंगे? आवर्त करेंगे, है ना। ये याद रखना, आपको नोट कर लो एक बार, मैंने वापस बता दिया है। ये लाइन लिख देना सबसे पहले, मेंडलीफ की आवर्त सारणी में क्षितिज पंक्तियों को क्या कहते हैं? आवर्त कहते हैं, ठीक है, आवर्त कहते हैं। और ऊर्ध्वाधर को क्या कहते हैं? वर्ग कहा गया। ये आपको याद रखना है। किस किस को याद हो जाएगा कमेंट में बता देना एक बार, याद हो जाएगा। अगला क्वेश्चन है आपका तीसरा है, शरीर का मुख्य समन्वय केंद्र है, ठीक है, समन्वय केंद्र, इसके बारे में बात कर ले तो, तो समन्वय केंद्र है ना हमारे शरीर में तीन होते हैं। कितने होते हैं? तीन चार होते हैं, जो कि सबसे मुख्य केंद्र, मुख्य पूछा हमें तो यहाँ पर क्या पूछा? मुख्य समन्वय केंद्र। तो मुख्य आएगा तो हमें आंसर क्या हो जाएगा? राइट, मस्तिष्क हो जाएगा, ठीक है। यदि यहाँ पर समन्वय केंद्र ही होता है तो हम मस्तिष्क भी कर देते, रीढ़ की हड्डी है वो भी कर सकते थे। क्या कर सकते थे? रीढ़ की हड्डी, ठीक है, ये भी कर सकते हैं। और क्या कर सकते थे? अग्नाशय, एक होता है आपका अग्नाशय, ये भी कर सकते थे, ठीक है। लेकिन मुख्य रूप से कौन है? मस्तिष्क है, ठीक है। ये हो गया आपका राइट आंसर, मस्तिष्क। अगला क्वेश्चन है, पौधों के हरे भागों में जल का जलवाष्प के रूप में उड़ना क्या कहता है? सभी स्टूडेंट को पता है, क्या कहलाता है? वाष्पोत्सर्जन। क्या कहलाता है? वाष्पोत्सर्जन, ठीक है, ये आप हो गया। अगला क्वेश्चन है, जिन पदार्थों में विद्युत मुक्त रूप से प्रवाहित हो सकती है उन्हें कहते हैं, क्या कहते हैं उन्हें? विद्युत चालक कहते हैं। क्या कहते हैं? विद्युत चालक। ये हो गया आपका राइट आंसर। अगला क्वेश्चन है, धारावाही तार के चारों ओर चुंबकीय क्षेत्र उत्पन्न होता है, ये नियम प्रतिपादित किया, किसने प्रतिपादित किया? इसका आंसर आप कमेंट बताओगे। मतलब आपका चैप्टर है ना, उस चैप्टर में सबसे पहले ही लिखा हुआ है ये तो, तो ये किसने दिया, प्रतिपादित किया, उसका आंसर कमेंट में बताओ एक बार, बाद में बता दूंगा इसका राइट आंसर, ठीक है। वीडियो बने रहे। प्रश्न संख्या तीन है, अति लघुत्तम प्रश्न है, ऑक्सीकरण व अपचयन में एक अंतर लिखना है। कितना अंतर लिखना है हमें? सिर्फ एक अंतर लिखना है और एक क्वेश्चन ना एक नंबर का ही है, ज़्यादा नहीं है। तो सबसे पहले लिख दोगे कि जब किसी रासायनिक अभिक्रिया में ऑक्सीजन की क्या होती है, ऑक्सीकरण अभिक्रिया में क्या होती है, ऑक्सीजन की वृद्धि होती है, और अपचयन में क्या होती है, हाइड्रोजन की वृद्धि होती है। ये लिख दोगे एक अंतर, ये हो गया आपका। ऑक्सीकरण अभिक्रिया में तो ऑक्सीजन की वृद्धि होती है और अपचयन अभिक्रिया में क्या होती है, हाइड्रोजन की वृद्धि होती है। ये हो गया आपका अंतर। अगला है बेकिंग पाउडर के दो प्रमुख घटक लिखिए, बेकिंग पाउडर के, ठीक है। तो एक तो आपको हो गया सोडियम क्लोराइड, मतलब एन ए सी एल, एक तो आप ये लिख दोगे। अगला और क्या लिख सकते हो, एक आप लिख दोगे अमोनिया, अमोनिया यानी एन एच थ्री, ये लिख दोगे, ये आपका हो गया करेक्ट आंसर। अगला क्वेश्चन है, तांबा और जस्ता से बनने वाली मिश्र धातु, मैंने आपको बताया था कि मिश्र धातु मतलब दो धातुओं से बनी होती है ना, तो ये तांबा, इसी प्रकार तांबा और जस्ता इनसे मिलकर मिश्र धातु बनती है, उसका नाम बताना। तो उसका नाम क्या हो जाएगा, सिंपल सा हो जाएगा पीतल। घरों में देखते हैं ना पीतल किस किस के देखी हुई है, देखी हुई ना।
अगला है आपका एस्ट्रीकरण किसे कहते हैं, एस्ट्रीकरण, ठीक है। तो इसमें लिख दोगे कि एस्टर मुख्य रूप से अम्ल एवं एल्कोहल की अभिक्रिया से निर्मित होते हैं। किससे निर्मित होते हैं, अम्ल एवं एल्कोहल की, ठीक है। और एथेनॉइक अम्ल किसी अम्ल उत्प्रेरक की उपस्थिति में परिशुद्ध एथेनॉल से अभिक्रिया करके एस्टर बनाते हैं, इसे एस्ट्रीकरण कहते हैं, है ना। ये परिभाषा तो आपको याद रखनी पड़ेगी। अब अगला क्वेश्चन है मेंडलीफ का आवर्त नियम लिखिए। तो मेंडलीफ का आवर्त नियम लिखना है तो लिख दोगे कि तत्वों के भौतिक एवं रासायनिक गुण उनके परमाणु भार, परमाणु भार के आवर्ती फलन होते हैं। क्या होते हैं, आवर्ती फलन होते हैं, इसे मेंडलीफ का वो आवर्त नियम कहते हैं। हो गया ये क्वेश्चन। अब है अगला क्वेश्चन है, कायिक प्रवर्धन की दो तकनीक बताए जिसका उपयोग कृषि में किया जाता है, ठीक है। तो कृषि में किया जाने वाला वो उपयोग बताना सिर्फ हमें, ठीक है। और इसमें क्या हो जाएगा, एक तो आपको हो गया परतन, एक हो गया आपका परतन हो जाएगा, एक हो जाएगी आपकी कलम हो जाएगी। तो ये दो उपयोग हैं वो हो सकते हैं। और अथवा कलम मतलब कलम की जगह आप रोपण भी लिख सकते हो, है ना। अगला है आपका मस्तिष्क का कौन सा भाग शरीर की स्थिति तथा संतुलन का अनुरक्षण है वो करता है। तो मस्तिष्क का वो भाग बताना है, तो वो भाग हो जाएगा आपका अनुमस्तिष्क। कौन सा हो जाएगा, अनुमस्तिष्क, है ना। अब ये चलते हैं अगले क्वेश्चन आपका, किस संयोजन में तुल्य प्रतिरोध का मान न्यूनतम होता है। तो किस संयोजन में, एक तो आपका होता है श्रेणी संयोजन, ठीक है, एक तो आपका होता है श्रेणी संयोजन और एक होता है समांतर संयोजन, ठीक है। ये इसमें दोनों में से सही होगा। और हमें पूछा है कि किस संयोजन में तुल्य प्रतिरोध का मान न्यूनतम होता है, तो समांतर संयोजन में तुल्य प्रतिरोध का मान क्या होता है, न्यूनतम होता है। तो आपका बिल्कुल है ना समांतर संयोजन यहाँ पर राइट आंसर हो जाएगा। ओके, और PDF मैंने बता दी कि आपको हमारे टेलीग्राम ग्रुप में मिल जाएगी, लिंक डिस्क्रिप्शन में, या फिर आप सीधा जाकर सर्च कर लेना टेलीग्राम ग्रुप में mysuccesscentre, ये नाम रहा आपका, ये आपको सर्च कर लेना है, ठीक है। अब है अगला क्वेश्चन आपका, चुंबकीय क्षेत्र रेखाएं कहाँ पर अधिक होती है। तो चुंबकीय वेरी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है कि चुंबकीय क्षेत्र रेखाएं कहाँ पर अधिक होती हैं। तो चुंबक के जिस भाग में चुंबकीय क्षेत्र अधिक प्रबल होगा उस क्षेत्र में चुंबकीय क्षेत्र रेखाएं अधिक होगी, ठीक है। जैसे कोई चुंबक है तो चुंबक के जिस भाग में चुंबकीय क्षेत्र अधिक प्रबल होगा उस क्षेत्र में चुंबकीय क्षेत्र रेखाएं क्या होगी, अधिक है वो होगी। हो गया ये क्वेश्चन। इस तरीके से आपको याद करना, समझना है, मतलब फिजिक्स तो कुछ नहीं है, समझना है इसको। महासागरों में जल का स्तर किस कारण चढ़ता और गिरता है, ठीक है। इस घटना को आप कह सकते हो ज्वार भाटा। यदि आपको क्वेश्चन पूछता ना इसकी जगह कि ज्वार भाटा किसे कहते हैं, ठीक है, क्या कहते हैं, ज्वार भाटा, तो भी वही आंसर होता, ठीक है। महासागरों में जल का स्तर किस कारण चढ़ता और गिरता है, तो चंद्रमा के गुरुत्वीय खिंचाव के कारण। किसके कारण, चंद्रमा के गुरुत्वीय खिंचाव के कारण सागरों में जल स्तर चढ़ता हुआ गिरता है। इस घटना को ज्वार भाटा भी कहते हैं। हो गया ये क्वेश्चन। अगला क्वेश्चन आपका, अपमार्जक से क्या अभिप्राय है।
तो इसमें लिख दोगे कि जीवाणु और कवक जैसे सूक्ष्म जीव जो मृत देह अवशेषों का अपमार्जन करते हैं अपमार्जक कहलाते हैं, है ना। हो गया क्वेश्चन। अगला क्वेश्चन है आपका, देख सकते हो, एक ही सॉकेट से एक ही समय पर बहुत से विद्युत साधितों को संयोजन को संयोजित करने से क्या होता है, ठीक है। तो क्या होता है, परिपथ में क्या हो जाता है, परिपथ में अतिभारण आ जाता है। क्या हो जाता है, परिपथ में अतिभारण आ जाता है। ये हो गया आपका। अगला क्वेश्चन आपका खंड ब यहाँ आ चुका है आपके सामने। इसमें देख सकते हो प्रश्न संख्या चार है, भर्जन तथा निस्तापन में अंतर बताना है। किसमें बताना है, भर्जन तथा निस्तापन में अंतर बताना है। और ये क्वेश्चन हर एक क्वेश्चन एक दो दो नंबर के क्वेश्चन आपके होंगे, ठीक है। तो इसमें लिख दोगे कि सल्फाइड अयस्क को वायु की उपस्थिति में अधिक ताप पर गर्म करने पर ऑक्साइड में परिवर्तित हो जाता है, इस प्रक्रिया का वो भंजन कहते हैं। और जबकि निस्तापन में क्या होता है, कार्बोनेट अयस्क को, उसमें तो क्या था सल्फर अयस्क था, लेकिन इसमें क्या है निस्तापन में आपका कार्बोनेट अयस्क को सीमित वायु में अधिक ताप पर गर्म करने पर यह ऑक्साइड में परिवर्तित हो जाता है, इस प्रक्रिया को निस्तापन कहते हैं, ठीक है। ये हो गया आपका अगला हो गया, मतलब उसकी जगह भर्जन में तो हम क्या लेंगे, सल्फाइड अयस्क लेंगे, क्या लेंगे, सल्फाइड अयस्क लेंगे, लेकिन निस्तापन में हम क्या लेंगे, कार्बोनेट को लेंगे। दोनों को वायु की उपस्थिति में अधिक ताप पर गर्म करेंगे तो वो ऑक्साइड में परिवर्तित हो जाता है और इन घटना को भर्जन निस्तापन ये कहते हैं ना। हो गया, बहुत ही अच्छा क्वेश्चन है। अगला क्वेश्चन है आपका प्रश्न पाँच है, निम्न यौगिकों को सही श्रेणी पहचानी, सही श्रेणी पहचानी है मतलब मिलान है वो करना है कि कौन सा कहाँ पर होगा, ठीक है। सबसे पहले है आपका एथेन, ठीक है। तो एथेन का मिलान है ना वो आपका संतृप्त हाइड्रोकार्बन है, ये आपकी श्रेणी आ गई। अगला है आपका बेंजीन, तो बेंजीन हो देख तो आपका इसका आंसर हो जाएगा ए, असंतृप्त हाइड्रोकार्बन है। एथेन तो आपका संतृप्त हाइड्रोकार्बन है और बेंजीन असंतृप्त हाइड्रोकार्बन। बेंजीन की संरचना बनती है ना ऐसे इस प्रकार की बनती है ना, ये इस प्रकार कुछ बनती है। और अगला है हेक्सेन, ये हेक्सेन का क्या होगा, हेक्सेन का आपका बी हो जाएगा, लंबी श्रृंखला वाले संतृप्त हाइड्रोकार्बन, ठीक है। इसको वापस मिला देते हैं हम और ये हो गया आपका यहाँ पर ऐसे होगा ना। और मेथिल एल्कोहल इसका आपका सी ऑप्शन है वो राइट आंसर हो जाएगा, ठीक है। इस प्रकार से मिला सकते हो, बहुत ही अच्छे। नेक्स्ट है आपका संतृप्त हाइड्रोकार्बन किसे कहते हैं, इस श्रेणी का सूत्र बताइए। तो सूत्र में लिखना चाहो तो सूत्र आप लिख देना C N H two N plus two, ठीक है। ये आपका ना संतृप्त हाइड्रोकार्बन श्रेणी का ये सूत्र हो गए। और बात करें संतृप्त हाइड्रोकार्बन किसे कहते हैं, तो हाइड्रोजन व कार्बन से बने वे यौगिक जिनमें एकल बंध पाए जाते हैं संतृप्त हाइड्रोकार्बन कहलाते हैं, ठीक है। अगला क्वेश्चन है आपका नेक्स्ट है, आधुनिक आवर्त सारणी में आवर्त एवं समूह की संख्या लिखिए, ठीक है। जो आधुनिक आवर्त सारणी है ना इसमें आवर्त कितने हैं, आवर्त आपको मैंने बताया था और समूह, ठीक है, उन दोनों को क्या कहते हैं ना, वर्गन आवर्त। सैंतीस तो होती हैं आपकी आवर्त होती हैं, और जो ऊर्ध्वाधर होती है ना उनको तो वर्ग कहा गया है ना। और इसमें आवर्त सारणी में आवर्त भी बताने हैं और समूह कितने होते हैं वो बताने हैं। तो आवर्त तो आपके होते हैं सात, कितने होते हैं आवर्त, सात होते हैं, और समूह होते हैं आपके अट्ठारह।
ये हो गया आपका राइट आंसर, बहुत ही अच्छे। अगला क्वेश्चन है, आमाशय में अम्ल का क्या कार्य है? हमारे आमाशय में अम्ल की भूमिका है वो लिखनी है, ठीक है। तो आमाशय मुख्य कार्य क्या है? यह भोजन को सड़ाने से बचता है, क्या करता है? सड़ाने से बचाता है। और एशियल जो कि कठोर ऊतकों को घोलने में सहायता करता है और यह भोजन को रोगाणु रहित करता है, ठीक है। तो ये आपका राइट आंसर हो जाएगा, ओके। और उसके बाद नेक्स्ट है आपका अगला क्वेश्चन है, अमीबा में द्विखंडन विधि का सचित्र वर्णन कीजिए। किसका? द्विखंडन विधि का। तो ये आप देख सकते हो अमीबा का ये चित्र है, ठीक है। तो ये बना सकते हो और इसके बारे में थोड़ा सा समझाना हो कि ये कौन सी विधि आपको याद रखनी है, अलैंगिक जनन है ना, अलैंगिक जनन। और उसके बाद नेक्स्ट है आपका अगला क्वेश्चन है, कायिक प्ररोधन किसे कहते हैं? कायिक प्ररोधन का एक लाभ है वो लिखना है, तो ये भी आप कर सकते हो, ठीक है। और अगला क्वेश्चन आपका नेक्स्ट है, अवतल दर्पण के दो उपयोग लिखने हैं। कितने उपयोग लिखने हैं? अवतल दर्पण के दो उपयोग लिखने हैं। और इसमें लिख सकते हो दंत विशेषज्ञ, इनका उपयोग मरीजों के दांतों, जो दांत होते हैं ना, उनको बड़ा प्रतिबिंब देखने के लिए इसका उपयोग करते हैं। किसका? अवतल दर्पण का, ठीक है, दंत विशेषज्ञ। और बात करें चेहरे का जो बड़ा प्रतिबिंब देखने के लिए और सेविंग दर्पणों के रूप में भी इनका उपयोग करते हैं, ठीक है। तो चेहरे जो आप मुंड देखो ना सुबह टाल पाड़ो जन है ना, ये लिख दो टिप टेक दो वहाँ। नेक्स्ट क्वेश्चन हम चलते हैं, कॉलम एक्स को कॉलम वाई से सम्मिलित कीजिए, ठीक है। कॉलम एक्स को वाई से सम्मिलित करना, इसको पूरा देखते हैं एक बार। हाँ। तो पहले का देख सकते हो विद्युत धारा, विद्युत धारा का आपका जो अगला हो गया इसमें ई, आई इक्वल क्यू बटा टी हो जाएगा। उसके बाद बात करें विभवांतर की, तो विभवांतर का आपका राइट हो जाएगा डी, ठीक है। इसमें कौन सा हो जाएगा? डी, वी इक्वल डब्ल्यू बटा क्यू। अगला है आपका ओम का नियम, तो ओम का नियम का हो जाएगा आपका एफ, यहाँ पर लिखा हुआ है एफ, ये रहा वी इक्वल आई आर. उसके बाद है प्रतिरोधकता, इसका आपका राइट आंसर हो जाएगा बी, ये रो इक्वल आर ए फिर बटा एल है, ये रो ही होगा शायद, है ना, इतना मुझे जानकारी नहीं है लेकिन बता रहा हूँ, ठीक है। और क्या है अगला है श्रेणी क्रम संयोजन, श्रेणी क्रम संयोजन और समांतर क्रम संयोजन के बारे में अभी मैंने बताया था, ठीक है। तो इसका मतलब सूत्र है वो कौन सा हो जाएगा श्रेणी क्रम संयोजन का, तो आपका हो जाएगा ए ऑप्शन हो जाएगा, R equal R one plus R two plus R three, मतलब श्रेणी बनानी कुल मिलाकर, ठीक है, एक ही एक ही की। उसके बाद समांतर क्रम, समांतर में मतलब दोनों दोनों लाइनों को लेकर चलना है, ठीक है। तो समांतर में वन बटा आर इक्वल वन बटा आर वन फिर वन वन बटा are to, ठीक है, इस प्रकार से बना सकते हो, बहुत ही अच्छी। नेक्स्ट क्वेश्चन आपका, किसी दिए गए क्षेत्र में चुंबकीय क्षेत्र एक समान है, इसे निरूपित करने के लिए एक आरेख है वो बनाना है और किसी छड़ चुंबक के चारों ओर चुंबकीय क्षेत्र रेखाओं का चित्र बनाना है, ठीक है। तो ये दोनों आपको करने हैं, इसमें आप चुंबकीय क्षेत्र का चित्र है वो बना सकते हो, ये रहा आपका चित्र, ठीक है, इस प्रकार से आपको बनाना है। नेक्स्ट है आपका अगला है, विद्युत परिपथों में तथा संधारित्रों में सामान्यतः उपयोग होने वाले दो सुरक्षा उपायों के है ना नाम है वो लिखने हैं, और विद्युत परिपथ में सामान्यतः उपयोग होने वाले दो सुरक्षा उपायों के नाम लिखने हैं। दोनों एक ही है ना, ये दोनों एक ही है शायद। और इसमें लिख दोगे आप, एक तो आप लिख दो उपाय, उपायों मतलब सुरक्षा उपायों के नाम क्या लिख दोगे, एक तो आप लिख दोगे विद्युत फ्यूज, विद्युत फ्यूज, ठीक है। और एक भू संपर्क तार, क्या हो जाएगा? भू संपर्क तार हो जाएगा, जिसे अर्थिंग भी कहते हैं, है ना। और अगला क्वेश्चन आपका, अगला चलते हैं, प्रश्न संख्या सोलह है, नाभिकीय ऊर्जा प्रदान करने वाले दो तत्वों के नाम है वो लिखने हैं। तो नाभिकीय ऊर्जा प्रदान करने वाले दो तत्वों के नाम हो गए आपका, एक तो आपको यूरेनियम हो जाएगा, क्या हो जाएगा? यूरेनियम, और एक हो जाएगा आपका प्लूटोनियम। हम लिख कर बता देते हैं आपको ताकि काफ़ी सारे स्टूडेंट को लिखना नहीं आता है, लेकिन हम लिख कर बता रहे हैं प्लूटोनियम हो गया। और उसके बाद ज्वार भाटा किसे कहते हैं, जैसे कि मैंने आपको पहले बता दिया कि घूर्णन गति करती हुई पृथ्वी पर मुख्य रूप से चंद्रमा के गुरुत्वीय खिंचाव के कारण सागरों से जल का स्तर चढ़ता है वह गिरता है। इस घटना को क्या कहते हैं? ज्वार भाटा कहते हैं, है ना। ये हो गया। अब अगला क्वेश्चन, वियोजन अभिक्रिया कैसे कहते हैं? कैल्शियम कार्बोनेट की उसमें वियोजन की रासायनिक अभिक्रिया लिखें। तो वियोजन अभिक्रिया कैसे कहते हैं? तो ऐसी रासायनिक अभिक्रिया जिनमें कोई पदार्थ छोटे छोटे पदार्थों या यौगिकों में विघटित हो जाता है उसे वियोजन अभिक्रिया कहते हैं। इसके बारे में थोड़ा सा आपको रासायनिक अभिक्रिया वो लिख देनी है, ठीक है। कैल्शियम कार्बोनेट, है ना। अगला क्वेश्चन आपका प्रश्न संख्या अठारह है, नर तथा मादा लिंग हार्मोन के नाम लिखे, नर मानव की अंतःस्रावी ग्रंथियों का नाम है वो लिखना है, ठीक है। और मादा का तो मन मत, सबसे पहला क्वेश्चन था ना, पहला या कुछ ऐसा क्वेश्चन था एस्ट्रोजन वाला, ठीक है। वो हार्मोन है ना, मतलब सेक्स हार्मोन है, मैंने बताया था महिलाओं के लिए, ठीक है। तो वो कौन सा हो जाएगा मादा के लिए? आपको हो जाएगा एस्ट्रोजन, ठीक है। कौन सा हो जाएगा? एस्ट्रोजन, ठीक है। और पुरुषों के लिए बात करें तो पुरुषों के लिए आपको हो गया टेस्टोस्टेरोन, टेस्टोस्टेरोन, ठीक है। ये पुरुषों के लिए हो गया, हो गया ये क्वेश्चन आपका। अगला चलते हैं हम नेक्स्ट क्वेश्चन, ये चित्र आप बना सकते हो। नेक्स्ट है, समजात तथा समवृत्ति अंगों के उदाहरण सहित अंतर है लिखिए, ठीक है। तो समजात अंग एक तरफ आप लिख दोगे समजात अंग और दूसरी तरफ समवर्ती अंग, ठीक है। तो समजात अंग में लिख दोगे कि ये अंग उत्पत्ति की रचना रचना उत्पत्ति तथा रचना में एक जैसे होते हैं, और समवर्ती अंग में लिख दोगे ये अंग उत्पत्ति तथा रचना में क्या होता है, भिन्न है होते हैं, ये समान होते हैं, ये भिन्न होते हैं, किसमें, उत्पत्ति और रचना में, ठीक है। ये आप अंतर इस प्रकार लिख दोगे। और उदाहरण के तौर पर समजात में लिख दोगे एक आपका मेंढक हो गया, ठीक है, और पक्षी है, मनुष्य हैं, ये है ना, ये समजात के अंदर आते हैं, ठीक है। मतलब इनकी उत्पत्ति और रचना में एक जैसे होते हैं ना। और उसके बाद है समवृत्ति, मतलब इसमें उदाहरण है आपका एक पक्षी है, कीट का पंख है, ठीक है। तो ये आता होगा समवृत्ति का अंग हो गया। अगला क्वेश्चन है आपका, निकट दृष्टि दोष तथा दीर्घ दृष्टि दोष युक्त नेत्र का किरण चित्र बने, ठीक है। तो ये चित्र आप बना सकते हो और इनके बारे में सुस्पष्ट दर्शन की न्यूनतम दूरी का मान है वो लिखना है। तो न्यूनतम दूरी का मान है वो बात करें तो 25 सेंटीमीटर, कितना है, 25 सेंटीमीटर। मतलब स्टूडेंट दर्शन की सुस्पष्ट दर्शन की न्यूनतम दूरी का मान एक स्वस्थ मनुष्य में 25 सेंटीमीटर होती है, ठीक है। ये आपको याद रखना है। अगला क्वेश्चन आपका निम्नधातुक प्रश्न है वो आ चुके हैं। इसमें क्या कह रहे हैं, खंड द है, अम्लों के दो गुण लिखने हैं, कितने लोग दो गुण हैं वो अम्लों के लिखने हैं। उसके बाद मिल्क ऑफ मैग्नीशियम की कोई एक उपयोगिता लिखिए और क्रिस्टल जल है वो किसे कहते हैं वो लिखना है। तो मिल्क मतलब सॉरी अम्लों के दो गुण में क्या लिख दो कि एक तो आप लिख दो इनका स्वाद क्या होता है, खट्टा होता है। और क्या लिख दोगे, ये नीले लिटमस को क्या कर देते हैं, लाल कर देते हैं, है ना। ये आपके दो गुण हो गए, है ना। इस प्रकार लिख दोगे। अब चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन आपका अगला है, या फिर ऊपर वाला नहीं आता है, ये नहीं आते तो आप ये वाला कर देना, है ना, ये वाला, ठीक है। अब अगला क्वेश्चन है आपका, मानव की आहार नाल का नामांकित चित्र बनाना है। और ब है हमारे शरीर में वसा का पाचन कैसे होता है, ये प्रक्रम कहाँ से होता है। और स है भोजन के पाचन में लार की क्या भूमिका है, ठीक है। लार की भूमिका आपको पता है, लार दांतों के बीच फंसे अन्य अन्न के कणों को निकालने में सहायता करते हैं। और लार में उपस्थित टॉयलिन विकर भोजन की मंड को माल्टोज शर्करा में बदलता है। यह भोजन को गीला एवं चिकना करती है, जिससे भोजन को क्या करता है, चबाने तथा निगलने में क्या होती है, आसानी होती है, ना। ये लिख दो अगर आप आराम से, छोटे बच्चे नहीं हो, है ना। अगला क्वेश्चन है आपका, अथवा मनुष्य मानव के हृदय संरचना तथा इसकी क्रियाविधि का वर्णन कीजिए। एक तो आपको बताना हृदय की संरचना बनानी है, ठीक है। हृदय की संरचना आपको मैंने बता बना दी है, ठीक है। देख सकते हो ये हृदय की संरचना है और ये ऊपर महाधमनी है, ठीक है। और यहाँ पर विभाजिका है, या फिर बायां नीले हैं, या फिर दायां, यहाँ पर देख सकते हो दायां नीले हैं, ठीक है। इस प्रकार बना दोगे, ठीक है। अगला क्वेश्चन आपको प्रश्न संख्या तेईस है, अवतल दर्पण के मुख्य फोकस को परिभाषित कीजिए और उत्तल दर्पण के दो उपयोग लिखने हैं, ठीक है। मैंने पीछे अवतल दर्पण के उपयोग बताए और आपको यह पहुंचा है उत्तल दर्पण के लेंस क्षमता का सूत्र लिखना है तथा इसकी मात्रा को परिभाषित करना है। अगला क्वेश्चन है आपका, अथवा मैं आपको ऊपर वाला नहीं आते तो ये नीचे वाला कर देना, ठीक है। इसमें क्या है, गोले दर्पण द्वारा प्रकाश के परावर्तन के लिए नई कार्तीय चिन्ह परिपाटी को चित्र के साथ समझाना है और गोले दर्पण के नई कार्तीय चिन्ह परिपाटी, मतलब ये तो आपका आंसर है ना, ठीक है। ये आपका चिन्ह परिपाटी का चित्र हो गया, ठीक है। तो यही कुछ क्वेश्चन थे जो कि मैंने आपको बताई। और भी क्वेश्चन हमारे इस यूट्यूब चैनल पर मिलते रहेंगे। और जो हमारे अगले एक और यूट्यूब चैनल है mysuccesscentre, ठीक है, उस चैनल को भी आप सब्सक्राइब जरूर कीजिएगा। वहाँ पर भी हम मॉडल पेपर हैं, क्वेश्चन पेपर हैं, सॉल्यूशन करवाते रहते हैं, ठीक है। तो उस चैनल को भी एक बार सब्सक्राइब जरूर कीजिएगा। और PDF है जो अभी मैंने बताया ना नाम mysuccesscentre, इस टेलीग्राम ग्रुप में मिल जाएगी, ठीक है। और लिंक मैंने डिस्क्रिप्शन में दे दिया है, ठीक है। तो जाओ PDF डाउनलोड कर लो और बेस्ट से अच्छी से अच्छी पढ़ाई करनी है आपको, ठीक है। तो बाकी हम इस वीडियो को हम ही समाप्त करते हैं। वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक और चैनल को एक बार ज़रूर से सब्सक्राइब करें। तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत, जय भारत, जय हिंद, जय भारत, वंदे मातरम।